दोस्तो इमेल में दो लगवा सभी लोग जानते ही हैं पर उनमें से कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिनके बारे में साइधी कुछ लोग जानते हों जैसे की CC and BCC दोस्तों, इसके बारे में, हम में से, कुछ ही लोग जानते हैं. दोस्तों, मैं आज आप तो यहीं बताने वाला हूँ, CCC का क्या यूज है, और BCCC का क्या यूज है. नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ, संंदीब सभी आई नहीं, आप देखेंगे हैं, एकनो इसके सिंदी, दोस्तों आप कोई भी email बेशते हों, उसमें compose का option होता है, इसे आप email send करते हैं, compose पर click करते हैं, plus icon पर click करके, compose कर यह आ गया, तो यहाँ पर true का option है, और arrow का key पर click करके, मैं CC और BCC को visible कर देता हूँ, तो यह दोस्तों आपके email में आया जाएगा, आराम स आप compose में जाके देख लिए, उसके बाद दोस्तों हम जो यहाँ पर ID डालते हैं, एक बार मैं डाल देता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ, दोस्तों हमने ID डाल दी है, 2 में वो ID डाली जाती है, जिसको हम order दे रहे हों, जिसके लिए काम दिया जाता है, उसकी 2 में ID डाली जाती है, और CCC में उसकी ID डाली जाती है, जिसको हम बताना चाते हों कि हमने इसे काम दिया है, CCC का मतलब होता है, Carbon Copy और BCC का मतलब होता, Blind Carbon Copy, जैसे कि CCC में हम HR की ID डाल सकते हैं, और 2 में जिसके हमने order दिया है, जिसको काम दिया है, उसकी ID डाल सकते हैं, और दोस् आपको सेंड करके दिखा देता हूं टू और सीसी वाले को बीची की आईडी नहीं दिखा देती सेंड पर किलिक कर देता हूं यह देखिए दोस्तों सेंड पर किलिक किया और हमने यह मैसेज हमने इस मैसेज का नाम दिया था टेस्च मेल 3 एक वर जाकर हम चेक कर लेता है अपने यहरू की ड़ए यह डाल लीती है हमने में तो हम जाहू मेल पर जाकर चेक कर लेते हैं यह जोता हो पर सेंट हो डेक्त है यह देखिए दोस्तों पर दोस्तों कि avail idкам नहीं वाली आईडी नहीं इस तरह हम जाए होंगे कि क्या है और बीचिस्ती क्या है दोस्तों आप कोई पूछे क्या है या असानी से बता सकते हैं तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी तो like करें सेर करें दोस्तों इस तरह की उस फिल उडियो में लाता रहता हूँ आप चाहें तो हमारी चैनल टेक्नोएस के से हिंदीज को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं थैंक्स फॉर वचिंग फ्रेंड्स